मैं ऐसा मानता हूं कि आज हम लोग जिस दौर से गुजर रहे हैं, एक समय था कि आजादी के बाद हम रोटी, कपड़ा और मकान की बात करते थे और ये कहते थे कि हमारी जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं इसमें रोटी, कपड़ा और मकान है। लेकिन उसके साथ-साथ आज पढ़ाई, कमाई और दवाई, ये तीन चीजें भी हमारी मूलभूत आवश्यकताओं में सम्मिलित हो गई। और विशेष रूप से भले ही विज्ञान में बहुत प्रगति हुई हो, चिकित्सा पद्धति बहुत आगे बढ़ी हो, लेकिन उसके साथ-साथ गरीबों के लिए, निम्न मध्यम वर्गीयों के लिए, मध्यम वर्गीयों के लिए इस चिकित्सा पद्धति को पाना, उस चिकित्सा पद्धति को अफोर्ड कर पाना, ये दोनों चीजें हमेशा से एक आह्वान के रूप में बनती हुई हमने देखी है। और ऐसे समय जब इस प्रकार की स्वयंसेवी संस्थाएं सामने आती है कि जिनका ध्येय ये हमको कितना प्रॉफिट मिलता है ये नहीं है, तो समय-समय पर लोगों से दान लेकर भी हम लोगों को चिकित्सा दे, जिसको आवश्यकता है ऐसे हर व्यक्ति को आवश्यक चिकित्सा मिले और उसकी व्यवस्था हम करेंगे, इस प्रकार के भावना से जो संस्थाएं खड़ी होती है, मैं ऐसा मानता हूं कि आज के दौर में उनका महत्व बहुत ज्यादा है।